हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों essential English grammar unit 5 पढ़ने वाले हैं दोस्तों हम लोग। और डेफिनेटली जो जिस तरीके से हम पढ़ रहे हैं बिल्कुल बेसिक लेवल से इंग्लिश को इंप्रूव कर रहे हैं। पहला Unit is M R के बारे में पढ़ा तो दूसरे Unit में उसके क्वेश्चंस कर लिए। तीसरे Unit में हमने देखा is am are plus I N G यानी प्रेजेंट का कंटिन्यूअस, और चौथे Unit में दोस्तों उसके क्वेश्चन देख लिए। तो इतना बढ़िया तरीके से, इतने सिंपल वे में इसकी इंग्लिश है दोस्तों, और मैं आपके साथ मिलकर एक एक Unit को हम अच्छे से सॉल्व कर रहे हैं। सीधे लिए चलता हूं दोस्तों Unit नंबर 5 पे। बिल्कुल हमारे साथ इसी तरीके से बने रहिए जैसे कि आप हमेशा बने हैं। दोस्तों लाइक जरूर करिएगा अगर आपको पसंद आती है मेरी ये वाली क्लासेस। शेयर करिए दोस्तों, आगे से आगे अपने मित्रों को बताइए। इतने अच्छे कमेंट्स हमें प्राप्त होते हैं, बोलते हैं कि सर बहुत अच्छे आप लोग पढ़ा रहे हैं, बहुत अच्छी तैयारी करवा रहे हैं। जब आप हमारे कमेंट बॉक्स में देखेंगे और बोलते हैं कि बहुत सारे सब्सक्राइबर्स आपको मिल जाएंगे। दोस्तों सिर्फ आप ही जरिया हैं आगे से आगे बढ़ने का। अगर आपको पसंद आता है तो शेयर जरूर करिए दोस्तों। और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं, बिल्कुल not to worry, लगातार बने रहिए दोस्तों। सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, आपके, आपको हमेशा हमारे लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहेंगे। दोस्तों फोन नंबर हमने इसीलिए शेयर किए हैं ऊपर की तरफ, जिससे कि आपको ध्यान रहे कि कैसे हमें क्लास को करना है। कोई तरह का डाउट हो तो आप मेरे को डायरेक्टली इस नंबर पे पूछ सकते हैं। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको क्वेश्चंस पे। Unit 5 दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा फेवरेट, फेवरेट जो है एक टेंस यहां पे समझाया हुआ है, प्रेजेंट सिंपल। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। I do, I write, I work, I like, जो भी। अगर आप प्रेजेंट सिंपल की बात कर रहे हैं, कहां कहां यूज लिया जाता है ये टेंस दोस्तों? यूनिवर्सल ट्रुथ, अगर कोई चीज सार्वभौमिक सत्य है, हमेशा ही होती रहती है, वहां आप लगाते हैं प्रेजेंट सिंपल। सेकंड दोस्तों कहां लगाते हैं? कोई डेली रूटीन है हमारा, चल रहा है, रोज ऐसा काम होता है, तो हम प्रेजेंट सिंपल लगाते हैं। हैबिट बन चुकी है, आदत बन चुकी है आपकी कोई, वहां हम प्रेजेंट सिंपल लगाते हैं। हिंदी में जहां पे ता है, ती है, ते है लगाओगे, वहां इंग्लिश में प्रेजेंट सिंपल लगाओगे। तो ये छोटी छोटी चीजें ही तो दोस्तों हमें इंग्लिश में और बेटर बनाती हैं। कैसे दोस्तों, यहां मैं लिए चलता हूं आपको। We read a lot, हम बहुत सारा पढ़ते हैं। आपको पीछे बैकग्राउंड में नजर आएगा बहुत सारी किताबें। इतना अच्छा पिक्चर का यूज लिया है इस किताब में कि क्या बताएं आपको, एक एक चीज आपकी सीधा समझ आ जाएंगी। I like ice cream, I like ice cream, मुझे आइसक्रीम बहुत पसंद है। तो देखें, they are looking at their books, आपको याद होगा is am are plus I N G, वो ये कर रहे हैं, यानी दे रीड अ लॉट। ठीक उसी प्रकार से he is eating an ice cream, वह एक आइसक्रीम खा रहा है, क्यों? क्योंकि इसको आइसक्रीम पसंद है। लिए चलता हूं आपको कैसे इसका नियम बनता है, कैसे हम इसको फॉलो करते हैं।
वहां लिए चलता हूं आपको, थोड़ा सा इसे ऊपर करूंगा जिससे कि आपको बहुत अच्छे से क्लियरली समझ आए। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, they read, he likes, I work, ये सब क्या है दोस्तों, प्रेजेंट सिंपल है, यानी हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करना है सब्जेक्ट के साथ। अब देखिएगा, जब मेरे सब्जेक्ट आई, वी, यू और दे हैं तो आप देखिए एज इट इज वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रही है, कोई प्रकार का परिवर्तन नहीं है। लेकिन जैसे ही हमने ही, शी, इट की बात की, बस इन्हीं तीनों को याद रखिए दोस्तों, he, she, it, singular third person जैसे हम कहते हैं दोस्तों, आप नोट करेंगे सब में ही एस लगा हुआ है, सभी में एस लगा हुआ है, यानी जब हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर होता है, एक वचन होता है, तो हम वर्ब में एस ई एस लगाते हैं। वहीं अगर मेरा सब्जेक्ट प्लूरल है, आई है या यू है, तब हमें किसी प्रकार के एस या ई एस लगाने की आवश्यकता नहीं है। और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं दोस्तों, remember he works, she lives, it rains etcetera. कैसे? आई के साथ वर्क आ गया इन अ शॉप, मैं शॉप में वर्क करता हूं, मेरे लिए तो एस ई एस नहीं आएगा, लेकिन माय ब्रदर वर्क्स, अगर ये कोई थर्ड पर्सन है, मैं नहीं हूं और तुम नहीं हो, आई और यू को छोड़ के कोई तीसरा पर्सन है, उसके लिए क्या लगा दिया हमने, वर्क्स। यहां पे माय ब्रदर वर्क में एस नहीं आया, ऐसा गलत हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार से Linda lives in London, parents live in Scotland, parents में प्लूरल हो गया है, लिव में एस नहीं लगाया हमने। It rains a lot in winter, बारिश बहुत होती है सर्दियों में, ऐसा कहना चाह रहा है वो। आई हैव, जैसे आई के साथ हैव लगाया, ही शी इट के साथ हैज लगाया। John has a shower every day, वो हमेशा शावर लेता है, उसकी बात कर रहा है। स्पेलिंग तो वैसे भी अपेंडिक्स फाइव में आपको सारी गिवन है, कहां आपको एस, देखिए मैं यहां पे थोड़ा क्लियर कर देता हूं, इसको पहले मिटा दूंगा तभी तो क्लियर कर पाऊंगा। देखिएगा S S H C H, इनके लिए क्या लगाना है आपको, ई एस, जैसे पास का पासेस, फिनिश का फिनिशेस, वॉच का वॉचेस। वाई से आई ई एस है, स्टडी का स्टडीज और ट्राई का ट्राइज। डू में भी डज लगेगा, गो में गोज लगेगा। मैं आपको अच्छे से लिस्ट बता दूं, O X S H C H और डबल एस, जहां ये वर्ड से खत्म होगा ना वहां आपको ई एस लगाना है, दैट्स इट। वाई वाले केस में और थोड़ा क्लियर कर दूं आप लोगों को, वाई से पहले क्या है, अगर वॉवल यानी जिसे हम कहते हैं स्वर ए ई आई ओ यू, तो हम क्या करते हैं, वाई एस लगाते हैं। अगर कॉन्सोनेंट व्यंजन जिसे हम हिंदी में कहते हैं, अगर ए ई आई ओ यू को छोड़ के कोई है तो फिर वाई को हटाते हैं और आई ई एस लगाते हैं। तो यहां आपको यह समझना है दोस्तों, अच्छे से समझना है कि आपको पहले क्या दे रखा है, वाई से जस्ट पहले क्या है उसके अकॉर्डिंग हम लगाएंगे।
We use present simple for thing that are true in general. देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या कहा था, ट्रू इन जनरल का मतलब क्या है, यूनिवर्सल ट्रूथ अगर कहीं है तो आप क्या लगाएंगे, present simple. For the things that happen sometimes और ऑल द टाइम, ऐसी चीजें जो होती रहती हैं वहां आप प्रेजेंट सिंपल लगाते हैं। आई लाइक, भैया मुझे पसंद है बिग सिटीज। अब आप कहेंगे ता है ती है तो नहीं आया, अरे भाई सेंटेंस को ऐसे बोलिए कि मैं बड़ी सिटीज पसंद करता हूं, ता है आ गया ना भाई। The shops open at nine o'clock, close at this. Shop में एस लगा हुआ है, ओपन लगा दिया, क्लोज लगा दिया। Tim works very hard, Tim work करता है बहुत hard. He starts at seven thirty, finishes at eight o'clock in the evening. तो आपको चीजें समझनी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। टिम सिंगुलर है, एस लगाया, ध्यान से देखा, ही सिंगुलर है, एस लगा दिया, फिनिशेस में ई एस लगा दिया, क्यों, एस एच से खत्म हो रहा है। अर्थ सिंगुलर है, गोज लगा दिया, हमेशा ही होती है goes round the sun, sun के चारों ओर घूमना। तो जहां भी ऐसा यूनिवर्सल ट्रुथ है वहां आपका प्रेजेंट सिंपल है। याद करने का बेस्ट तरीका है दोस्तों, बहुत अच्छे से याद कर लीजिए। Boys play, boy plays. So यहां आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, और जैसे जैसे चीजें आगे बढ़ रही हैं बहुत स्लो लेवल पे, मजा आ रहा है आप लोगों को और मुझे भी मजा आ रहा है। ध्यान से देखेगा और आगे बढ़ाऊं मैं इसको। ये कह रहा है द अर्थ हो गया, वी डू, वी प्लूरल है, डू लगाया, a lot of different things in our free time. Free time में बहुत कुछ अलग अलग काम करते हैं। इट कॉस्ट, इट सिंगुलर है, कॉस्ट में ऐसा लगा दिया, a lot of money to stay. Luxury hotel में रहने के लिए बहुत सारा पैसा लगता है। अब देखेगा very very important, always, never, often, sometimes, usually में प्रेजेंट सिंपल लगाएं। ऑलवेज हमेशा, नेवर कभी नहीं, ऑफन प्रायः, समटाइम्स कभी कभी, यूजुअली, यूजुअली के साथ लगाते हैं, जनरली ऐसा होता है, frequently, daily, every day, every morning, every year. लिख दीजिए ये सारे वर्ड्स कॉपी में दोस्तों, याद कर लीजिए इन्हें। यहां पे आमतौर पे यानी यूजुअली प्रेजेंट सिंपल का प्रयोग होगा। कैसे? सू ऑलवेज, अब सू सिंगुलर है, अराइव्स एट वर्क अर्ली, हमेशा ऐसा करती है वर्क अराइव में। आ, अब ध्यान, इसने ये भी बताया अराइव्स ऑलवेज नहीं होगा, ऑलवेज अराइव्स होगा। यहां देखिएगा, आई यूजुअली गो, यूजुअली पहले आया, वर्ब बाद में आया। By car, by car, but sometimes कभी कभी आई वॉक, मैं कभी कभी वॉक करता हूं। Julia never eats breakfast, Julia कभी भी ब्रेकफास्ट नहीं खाती है।
Tom lives near us, वो हमेशा पास, हमें, वो हमारे पास रहता है। लिव्स क्यों लगाया टॉम के लिए? वी के लिए क्या लगाया? सी। ऑफन यानी प्राय। तो जो काम प्राय होते हैं, डेली होते हैं, ऑलवेज होते हैं, कभी नहीं होते हैं, वहां प्रेजेंट सिंपल लगाना है। और इन्हें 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 ये इन्हें कहते क्या हैं? इन्हें कहते हैं एडवर्ब। एडवर्ब का मतलब है क्रिया की विशेषता बताने वाले। आपने ध्यान दिया होगा साहब, क्रिया की विशेषता बता रहे हैं। अराइव्स कब? Always, go usually, eats never. तो ये आपको यूज लेने हैं वर्ब से पहले, तो आपका काम बैठ जाएगा। एग्जाम्पल अभी देख लेते हैं दोस्तों। चलिए शुरुआत करते हैं। शी आया है, रीड्स लगा दो। ही आया है, थिंक्स लगा दो। इट आया है, फ्लाई का क्या करेंगे याद है ना आपको, बिल्कुल फ्लाइज कर दें। ही आया है, डांसेस कर दो। शी आया है, याद होगा आपको, हैज कर दो। इट आया है, फिनिशेस में ई एस लगा दो। क्यों? क्योंकि एस एच से खत्म होया है। दोस्तों ध्यान से देखिएगा, सिंगुलर थे सारे के सारे, आपको एस और ई एस लगाना था। मैंने आपको याद करवाया था O X S H C H और डबल एस। अगर हमारा अंग्रेजी का वर्ब इनसे खत्म होता है, सब्जेक्ट सिंगुलर है, ई एस लगाएंगे। तो दोस्तों देखिए आप, बहुत ज्यादा टफ नहीं है चीजें, आपको समझ में आनी चाहिए। मैंने बहुत सिंपल वे में समझाई है। और मजे की बात देखिए दोस्तों, इसकी एक्सरसाइज बहुत टफ नहीं है, सिर्फ आपको समझनी है। देखिएगा पिक्चर वाला क्वेश्चन आ गया, कंप्लीट द सेंटेंस. आपको पिक्चर देखनी है, पिक्चर के अकॉर्डिंग वर्ब लगाना है, दैट्स इट. बहुत सिंपल है, लेकिन हेल्प करेगा। पियानो है, बजा रहा है, प्ले लगा दिया हमने कि भैया ही प्लेज द पियानो. अब यहाँ पे क्या कर रहे हैं दोस्तों, ध्यान से देखो तो ये दोनों घर को देख रहे हैं, इस घर में रह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि भाई हमारा घर है। तो दे, दे यानी बहुत सारे लोग हैं, दे प्लूरल है, लिव आ जाएगा बिना एस ई एस के, भाई they live in a very big house. Lot of fruit, बहुत सारे फ्रूट, फ्रूट क्या करोगे, खाओगे। कौन है, एक लड़की है, ध्यान से देखेगा, एक लड़की है, ईट्स, एस लगेगा, क्यों, सब्जेक्ट सिंगुलर है इसलिए। ठीक उसी प्रकार से टेनिस, कौन है दोस्तों, दो लोग हैं, देखो ध्यान से, टेनिस के रैकेट्स भी इनके पास हैं, दे प्ले टेनिस हो जाएगा। आगे देखें दोस्तों, सिनेमा, वी लव मूवीज, क्या करते हैं, प्ले हम लगा चुके हैं, गो जाने की बात कर रहे हैं, कौन, ये दोनों, तो we go to the cinema a lot, हम बहुत सारा सिनेमा जाते हैं। एट आवर्स अ नाइट, नींद लेने की बात हो रही है, आई खुद की बात कर रहा है, आई स्लीप लगा दो आप।
या फिर ही लगाना है तो स्लीप्स ही आएगा, तो स्लीप्स में ऐसा आएगा। मैं अपनी बात करूं तो स्लीप आएगा। तो यहां हमने देखा 5.2 एक्सरसाइज अच्छे से कंप्लीट कर ली। दोस्तों छोटी सी एक्सरसाइज है लेकिन डेफिनेटली बहुत हेल्पफुल है, डेफिनेटली। चलिए 5.3 एक्सरसाइज देखते हैं हम। हमें क्या करना है, हमें वर्ब का यूज लेना है, एस ई एस का प्रयोग करना है जहां जरूरत होती है वहां। जैसे मार्गरेट फोर लैंग्वेजेस, अब लैंग्वेजेस को क्या करोगे, लैंग्वेजेस खाओगे पियोगे तो नहीं, बोलोगे, तो स्पीक्स में एस लगा दिया हमने। इन ब्रिटेन, ब्रिटेन में बैंक्स बहुवचन है, 9:30 मॉर्निंग में क्या होती है, खुल जाती हैं। बैंक्स बहुत सारी हैं तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ओपन हो जाए, ओपन हो जाएगा। सिटी म्यूजियम 5 बजे शाम को, भैया बैंक खुलती हैं शाम को 5 बजे बंद हो जाती हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्लोज। अब यहां बैंक्स थी, एस लगा था, ओपन में एस नहीं लगाया। म्यूजियम एक ही है, क्या करोगे, क्लोजेस लगाओगे। तो यही तो मैं चाह रहा हूं कि छोटी छोटी चीजें दोस्तों, इंग्लिश को सुधारने का बेस्ट तरीका है ये किताब। ध्यान से देखिएगा, Tina is a teacher, Tina singular है, एक टीचर है, मैथमेटिक्स बच्चों को पढ़ाती है, पढ़ाने के लिए क्या आएगा दोस्तों, टीच। टीना सिंगुलर है, शी लगाया है, तो मैं क्या लगाऊंगा, टीच। एस ई एस में सी एच लगा हुआ है, ई एस लग जाएगा, तो फोर्थ में क्या हो जाएगा, टीचेस। ध्यान से देखेगा, टीचेस हो गया, स्पीक हो गया, ओपन हो गया और क्लोज हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। My job is very interesting, मेरी जॉब बहुत इंटरेस्टिंग है। अ लॉट ऑफ पीपल, क्या करता हूं मैं, आई बॉयल, बहुत सारे लोगों को जलाता हूं, नहीं साहब। आई लाइक, मैं लाइक करता हूं बहुत सारे लोगों को, मुझे बहुत सारे लोग पसंद है, इसलिए मेरी जॉब बहुत अच्छी है। पीटर अपने बाल को क्या करता है, कॉस्ट करता है, मीट करता है, धोता है, बालों को मिलेगा कौन, वॉश। पीटर सिंगुलर है, वॉशेस हो जाएगा। एस एच से खत्म हो रहा है, ई एस लग जाएगा। पीटर सिंगुलर है, एस ई एस। तो छोटी छोटी बातों को ध्यान रखा है हमने। फूड बहुत महंगा है, इट सिंगुलर है, कॉस्ट में एस लग जाएगा, कॉस्ट्स। जूते महंगे हैं, दे में कॉस्ट में एस नहीं लगेगा। तो ध्यान से हमने क्या सीखा दोस्तों, इट सिंगुलर है, एस लगाओ, दे प्लूरल है, एस नहीं लगाओ। वाटर क्या करता है भैया, गर्म हो जाता है, बॉइल्स, ऐसा लगाओ भाई। जूली और मैं दोस्त हैं, मुझे वह पसंद है, I like her, she likes me. तो मुझे ऐसा लगता है कि यहां पे आई लाइक की जगह पे यहां मीट लगा देते हैं। मैं बहुत सारे लोगों से मिलता हूं, लाइक भी चलता लेकिन मिलता हूं, बहुत अच्छी बात है। और ये दोनों में आई के साथ लाइक लगाया है क्योंकि आई के साथ एस टी एस नहीं लगता वर्ब में। शी लाइक्स, क्यों? क्योंकि ही शी इट के साथ लगता है। चलिए मिटा देते हैं इसे और आखिरी एक्सरसाइज पे आ जाते हैं दोस्तों, प्रेजेंट सिंपल की लास्ट एक्सरसाइज। चलिए साहब, सॉरी लास्ट नहीं है, 5.5 तक है, हमें दोनों ही करनी है। आराम से देखते हैं दोस्तों। पहले आ जाते हैं 5.4 पे। सेंटेंसेस लिखने हैं, इन शब्दों का प्रयोग करना है, वर्ब का राइट फॉर्म लगना है कि भैया एस ई एस लगेगा या नहीं लगेगा। स्ट्रक्चर देख लेते हैं दोस्तों। एक सब्जेक्ट चाहिए, एक वर्ब चाहिए और उसके बाद एक ऑब्जेक्ट चाहिए। हमारा स्ट्रक्चर खत्म हो जाता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ। सू सब्जेक्ट हो गया, अराइव्स, अब अराइव के पहले ऑलवेज आएगा, याद है ना आपको, जब भी हमें ऑलवेज, नेवर ऐसा कुछ भी लगाना है तो वर्ब के पहले लगाना है। तो सू ऑलवेज अराइव्स अर्ली, ध्यान से देखिए आप, इधर देखिएगा, आई प्ले से पहले आएगा ऑफन, सो आई ऑफन, आई के साथ एस एस नहीं, प्ले बास्केटबॉल। समझ आ रही है बात आपको? आई ऑफन प्ले बास्केटबॉल। एक और देखें साहब, मार्गरेट आ गया, यहां जरूरत पड़ी तो एडवर्ब लगाएंगे। मार्गरेट यूजुअली, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, मार्गरेट सिंगुलर है, वर्क्स हार्ड। वापस देखिएगा, मार्गरेट यूजुअली वर्क्स हार्ड। समझ आ रही है चीजें? एक और देखिए, Jenny always wears, Jenny singular है, वियर में एस आएगा, वियर्स नाइस क्लोथ्स। आगे देखिए दोस्तों, वी सब्जेक्ट आ गया, always have dinner at 7:30। आपको समझ आनी चाहिए चीजें, सब्जेक्ट आ गया पहले वी, एडवर्ब अगर है तो ऑलवेज, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो हैव, ऑब्जेक्ट लगाया डिनर, कब? साढ़े सात बजे। टिम सिंगुलर है, ध्यान से देखेगा, वॉचेस में एस आएगा, नेवर उससे पहले आएगा। टिम नेवर वॉचेस क्या? टेलीविजन। वॉचेस ध्यान से देखेगा, सी एच से खत्म हो रहा है, ई एस लग जाएगा, वॉचेस हो जाएगा। सात नंबर देखिए, चिल्ड्रन बहुत सारे हैं, लाइक में एस नहीं लगेगा, यूजुअली पहले आएगा। चिल्ड्रन usually like chocolate. Julia always enjoy parties, सीधा बना दिया देखो मैंने, Julia always enjoy party, enjoy में s आएगा क्यों, जूलिया सिंगुलर है। चलिए दोस्तों, तो यहां हमारा ये चैप्टर भी समाप्त, ये, अ, portion of the chapter is also समाप्त, 5.4 भी खत्म होता है। अब आ जाते हैं लास्ट एक्सरसाइज पे आराम से, सेंटेंस अबाउट योरसेल्फ। ये बड़ी टेढ़ी एक्सरसाइज है, मेरे बारे में लिखना है, आपके बारे में लिखना है। क्या लिखना है? Always, never, often, sometime, usually लगाना है। I never watch television, मैं तो कभी टीवी देखता ही नहीं। I usually watch television in the evening, मैं कभी कभी देख लेता हूं। ऐसा कुछ भी बनाओ, जैसे ये इनका प्रयोग करना है। I never read in bed, I singular है लेकिन आई के साथ वर्ब में s एस लगाते नहीं, और मैं तो कभी पढ़ता ही नहीं भैया बेड पे। I never read in bed. अब देखेगा, I always get up before seven o'clock, I always हमेशा get up before seven o'clock, बहुत सिंपल है, ध्यान से देखेगा। I go to school by, देखिएगा, I go to work school by bus, मुझे लग रहा है इसमें कुछ ऐसा होना चाहिए, I go to work in school by bus, ऐसे बना सकते हैं। I always go to work in school by bus, मैं स्कूल में काम करने हमेशा बस से जाता हूं। और लास्ट देखिए, मेरे को नहीं पसंद है भाई coffee, I never drink coffee. तो हमने यहां पे देखा दोस्तों प्रेजेंट सिंपल, मेरा ऐसा मानना है one of the most important tenses जिसे हम कह सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। फॉर्मूला एक ही है दोस्तों, बॉय प्लेज बॉयज प्ले। इसको भी अगर आप दिमाग में रखेंगे डेफिनेटली आप इस वाले टेंस में तो गलती नहीं करेंगे। इससे रिलेटेड अगर आगे कुछ आता है Unit number 6 next video में बिल्कुल तैयार रहिएगा। Thank you.